साहिब की जुआनिंग के लिए हमारे पाटी के हजांची सेद मज़ूर हज़न साहिब अशरफी साहिब जो पाटी के जिम्मेदार है महभूप साहिब संतोस भाई और हज़रत गुलांग शाहिद साहिब रभबानी साहिब और सीमानचल में तालीमी मरकज तालीम का एक दिया जलाने के लिए तफीम साहिब और मेरे प्रेस के साथी रजी साहिब गुफरान साहिब वासिद साहिब शकील भाई तमाम लोग का मज़ी सित्याद मुस्लिमीन के तरफ से हम लोग आपका इस्तअगबाल करते हैं और रियासती सदर का हम लोग शुक्रगुजार है कि वो पहुंचाता है फेस्बूक और यूट्यूब चैनल्स के माध्यम से आप लोग जाने के संधर्श की सील हैं नौजवान हैं युवा हैं उर्जवान हैं तो रियासती सदर साहिब की जाज़त से हसन जावेज साहिब की जोइनिंग आज मजली सित्याद मुस्लिमीन की रुख थिर्थ बैंट मुफलर मुफलर पहलाई बहुत बहुत हुआ रहे हैं सबी लोगों का शुक्रू गुजार है कि आपने पूंके साथ साधी जिकर रहे हैं अच्छा दोस्तों जैसा कि आप जान रहे हैं जैसा कि आप जान रहे हैं कि अच्छा सब्सक्राइब कर दोस्तों कि कोई भी पार्टी डिसिप्लीन से चलती है और डिसिप्लीन पार्टी का बुनियाद है करोना है प्रेस वाला कैसा हम लोग पे इसलिए हम लोग यतियात बरत रहे हैं तो हसन जावेद साहिब की जोईनिंग और भव करते और अच्छा करते लेकिन प्रसा सोसल डिस्टेंसिंग और धीड का जो यतियात हम लोग पालंद करने वाले मजली सित्याद मुस्लिमीन का यह मकसद भी रहता है कि हम सेहत रहेगा तभी पार्टी रहेगी तभी आप लो अच्छी और पार्टी के मजली सित्याद मुस्लिमीन के पांडिंग मेंबर में से स्यद मजरूर हसन साहिब से गुदारिश कर रहे हैं कि सर उनको रुप लियाते हैं स्यद मजरूर हसन साहिब अच्छी और पार्टी के पार्टी के एक और जिबेदार और बहुत मजबूट जो लगतार जब से मजली सित्याद मुस्लिमीन लोकसभा के बाद जब ऑफिस छोड़े जब गवर्मेंट के एंडर में थे तब जोड़ी सिंपैथी चीए वेकिन जब गवर्मेंट के दाइरा से बहां निकले अचर्फी साहिब अश्रारूल हक अचर्फी साहिब से मैं गुदारिश करता हूँ कि जिशान फरीदी साहिब जो भी मदबूत समाजी कार्कून है उनको भी आज मजली से चाद मुस्लिमीन की रुकनियत दे सदर साहिब दाद से मैं गुजारिश कर रहा हूँ वहां शर्फी साहिब से कि इंको रुकनियत दिया से और सर इंको महला भी ताहिए सदर साहिब की विद्धवा ले लिए परिदी साहिब यहां परिदी साहिब अब लोग के आमानत है भाई यहां के मानत हो गए इस यूर परफटी नाम यह पेख इंको तो गड़ागी यह मद्लीशी पर्चम है बहुत ही मुभारक पर्चम है दोस्तों जैसा कि आप जानना है कि बंदी सित्क आदो मुस्लमीन डेली हर दिन अलहंदो इल्ला पुरे पिहार और भासकर सीमांचल को अपना आप लोग की महुपत और शफकत से मजबूत हो रही है मैं चाहूंगा कि अपने रियासती सद्वर से गुदारिश है कि सर्फ दो मिनट वो उससे पहले एक मामला है हसन जावेद साहिब क्योंकि पार्टी का एक नियम है प्रोटोकॉल है एक रूल है रेगुलेशन है तो मैं हसन जावेद साहिब से गुदारिश करता हूँ तो आहद नामा इसको पढ़त मैं हसन जावेद पिता हुली फार्मात गराम काशिवारी बलिया ठाना कोचा गामन किशन में बिदान सबाचे तो आज दिना कुटीज जुलाई बिस सब्सक्रा गरन करते हुए शपद पूरवक एक रार करता हूँ के पूरी मेहनत और इमानदारी से पाठी के लिए समध्वित रहूंगा मैं पाठी के सिदान का आदर सम्मान और पालन करूंगा विदान सबाचे लिए यदि मैं पर्ट्याशी बनना चाहा या पाठी द्वारा मुझे द्वार बनाया गया तो मैं निश्टा पुर्वक चुना लड़ूंगा और जीत गया तो पूरी और वफादारियों परकारा रखूंगा यदि मेरे द्वारा या छेत रुवासियों के द्वारा मुझे पर्ट्याशी बनाने का दवाव के उपरांग यदि OI M.I.M. पार्टी ने मुझे पर्ट्याशी नहीं बनाया तो ऐसी परिस्तिती मैं पार्टी के फैसले क्या सम्मान करूंगा किसी परकार का विद्रो या पवावत पर कर निर्दली आत्वा किसी अन्य राजनितिक दल की तिकट को चुनाओ नहीं लड़ूंगा बलके पार्टी के एक सिपाई की हैसे से अपने पार्टी के पर्ट्याशी का समतने वं सर्योग करूंगा मैं अपनी राजनितिक गति विदी मैं भाते समिदान सामाजित सुहार्द एवं अपनी पार्टी के सितान के वं आधिश का मिवान करूंगा मैं चाहूंगा कि अपने रियासती प्रदर जनाब अक्तरु लिमान साइब से गुदादी के एक सर इज्वाइनी को मौके में पूछ अपनी बात सब्सक्राइब अधिज़ों और पार्टी के हमारे जिम्मेदार सांसियों मेरे लिए और M.I.M. लिहार के लिए एक बड़ी खुश्खबरी तो नहीं कहूंगा मैं बलके मकान मुसरत है कि हमारे दर्मियान में एक बड़े जिम्मेदार साहफी और सीमान चल में साहफत को एक निया रुख देने वाला बिलखुस तोसल मीडिया के नौजवानों की तर्वियत करने वाला एक ऐसा साहफी जिसे हम हसन जावे के नाम से जानते हैं